हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग यहाँ पे फेस टू फेस मिल रहे हैं। ये जो चैनल मैंने बनाया है और इसमें बायोलॉजी से रिलेटेड सारी तैयारियाँ जो है वो कराई जाएंगी आने वाले समय में, लेकिन अभी फ़िलहाल हम लोगों ने ये चैनल में वीडियोस जो मैं पोस्ट कर रही हूँ वो रिलेटेड है पीजीटी बायोलॉजी से संबंधित। फ्रेंड्स, पीजीटी बायोलॉजी हम सभी जानते हैं कि जे जेएसएससी द्वारा ये एग्ज़ाम जो है वो कंडक्ट कराया जाएगा। पहले भी ये एग्ज़ाम जो है कंडक्ट कराया जा चुका है। झारखंड बनने के बाद दो पीजीटीज़ की बहाली हो चुकी है। एक एग्ज़ाम हुआ था 2012 में और एक एग्ज़ाम जो हुआ था फ्रेंड्स 2018 में। तो वो दोनों एग्ज़ाम चूँकि मैंने दिया हुआ है और लास्ट जो एग्ज़ाम 2018 का फ्रेंड्स हुआ था वो मैंने क्लियर भी किया हुआ था, काउंसलिंग लेवल तक मैं पहुंची हुई थी। फिर मैंने फ्रेंड्स जो है हाई स्कूल मैंने ज्वाइन किया क्योंकि वो लास्ट मोमेंट पे मेरा हो सक मेरा जो है सिलेक्शन नहीं हो पाया था। तो उसका सारा जो कहाँ मैंने प्रॉस एंड कॉन्स है, कहाँ मैंने कहाँ मुझसे गड़बड़ी हुई, कहाँ मुझसे भूल हुई, कहाँ मेरी तैयारी कमी रह गई थी, वो सारी चीज़ें चूँकि मुझे पता है कि वो कहाँ मैंने एग्ज़ाम दिया हुआ दिया हुआ था, तो ये सारी चीज़ें मुझे पता है फ्रेंड्स। तो इसीलिए मैं अब जो है इस एग्ज़ाम का प्रिपरेशन आप लोगों को करा रही हूँ। और फ्रेंड्स इस क्रम में हम लोग हम लोग जो है सबसे पहला जो आ, हम लोगों ने टॉपिक उठाया वो है एनिमल किंगडम का। एनिमल किंगडम में हम लोग प्रोटोजोआ के बारे में बात कर कर रहे हैं, साथ ही साथ अन्य भी और दूसरे भी जो भी फाइलम्स हैं उसके बारे में भी हम लोग डिस्कस करते जाएंगे। जैसे जैसे छोटे छोटे टॉपिक्स में हम लोग इसको डिस्कस करते जाएंगे। लास्ट जो मैंने प्रोटोजोआ की जो वीडियो भेजी थी उसमें मैंने आपको एक क्वेश्चन पे दिखाया था कि किस तरह के क्वेश्चंस फ्रेंड्स आ रहे हैं एग्जाम में। वो जो पहले का जो ट्रेंड था ना फ्रेंड्स की गाइज, उसमें एक ही क्वेश्चन आते थे कि बहुत सिंपल सिंपल से क्वेश्चंस आते थे, लेकिन अभी का जो ट्रेंड है क्योंकि कंपटीशन वास्ट होता जा रहा है तो अभी का जो ट्रेंड है क्वेश्चन का ट्रेंड चेंज हो रहा है। और इस बार का जो ट्रेंड रहेगा वो एक्सपेक्टेशन है कि पिछले बार की तुलना में थोड़ा और वास्ट होना होगा और लो नहीं जाएगा। और सिलेबस में जो आपने देखा हुआ है कि वो पीजी और यूजी ये दोनों का सिलेबस इसमें काफ़ी है और इसको अगर हम लोग ध्यान से थॉरोली पढ़ेंगे तो वो हमारा क्लियर हो जाएगा। जो मैंने एग्ज़ाम दिया था गाइस तो उसमें मुझे यही मुझे लगा था कि मैंने सारे कुछ प्लस टू से पढ़ा था, बहुत ज़्यादा तैयारी मैं उस टाइम नहीं कर पाई थी। उसमें मुझे यही लगा था कि प्लस टू मैंने मैं पढ़ करके गई थी और पीजी वाला पोर्शन या फिर जो ग्रेजुएशन का जो पोर्शन था वो मैंने नहीं किया था। इसी की वजह से एक दो क्वेश्चन की वजह से मेरा सिलेक्शन नहीं हो पाया था। तो इस बार का जो रहेगा कि मैं वो जो प्लस टू वाला जो पोर्शन है वो भी अच्छे से कर लूँ और जो आने वाला जो यूजी है यूजी और पीजी का सिलेबस है वो भी मैं अच्छे तरीके से कर लूँ, ताकि मेरा सिलेक्शन जो है, हम लोगों का सिलेक्शन, जो भी आप मेरे साथ तैयारी करने के लिए जुड़े हुए हैं, उन लोगों का सिलेक्शन पक्का हो जाए। गाइज इसमें क्या है कि आपके पास 75 परसेंट सीट है, 75 परसेंट सीट जो है वो प्राइम जो भी टीचर्स हैं, हम हाई स्कूल टीचर्स हैं, उनके लिए वो रिजर्व है। तो वो 25 सीट 25 परसेंट सीट को अगर छोड़ दें तो बाकी 75 परसेंट आपके लिए है जो नॉर्मल तैयारी कर रहे हैं। बाकी 25 परसेंट सीट अगर नहीं भरती है इन केस, तो उसमें जनरल कैटेगरी का जो मेरिट होगा उससे भी वो सीट फुलफिल हो जाएगी। जबकि लास्ट ईयर 50 परसेंट सीट रिजर्व थे और वो सीट को वेकेंट रखा गया, उन सीटों को हम लोग, उन सीटों को गवर्नमेंट में, गवर्नमेंट ने नहीं दिया जनरल वैकेंसी के थ्रू, तो 50 परसेंट सीट खाली रह गई। बाकी जो है इस बार का क्राइटेरिया यही रहा है कि 75 परसेंट सीट जनरल कैंडिडेट्स के लिए एंड 25 परसेंट सीट जो है वो हाई स्कूल टीचर्स के लिए रिजर्व है। तो गाइस चूँकि ये अभी हाई स्कूल का जो वैकेंसी है सिर्फ लास्ट तीन साल पहले ही फुलफिल हुआ है, तो बहुत सारे लोग जो हैं वो हाई स्कूल से भी प्लस टू आने वाले हैं, क्योंकि गाइस उन लोगों को अभी बहुत ज़्यादा जो है लॉस नहीं है और एक जो है एक प्रमोशन भी मिल जाएगा एक स्केल का, इसीलिए लोग उसमें आने वाले हैं, तो लोग उसकी प्रिपरेशन कर रहे हैं। तो गाइज़ इसी क्रम में मुझे पता है कि और मेरे पास जो है क्वेश्चंस वगैरह भी हैं, तो उन क्वेश्चंस को साथ-साथ मैं डिस्कस करवाती जाऊंगी और टू द पॉइंट फोकस्ड होकर के तैयारी करनी है फ्रेंड्स, क्योंकि हमारे पास बहुत सारा मटेरियल्स है। मटेरियल्स हमारे पास इतना ज़्यादा है कि अगर हम उसको पूरे मटेरियल को अगर हम पढ़ने बैठ जाएंगे तो वो सिलेबस चार साल में भी कंप्लीट नहीं होगा। लेकिन हमको टू द पॉइंट सेलेक्टेड होकर के तैयारी करनी है कि मेरा प्लस टू भी का भी जो मेन पोर्शन है वो कंप्लीट हो जाए प्लस टू, क्योंकि 50 परसेंट क्वेश्चन जो है वो प्लस टू लेवल के रहेंगे, वो N C E R T based questions रहेंगे, बाकी 50 percent U G and P G level के रहेंगे। उसमें भी फोर्टी परसेंट क्वेश्चंस जो हैं वो thirty five to forty percent question graduation level के रहेंगे, बाकी जो हार्ड लेवल के क्वेश्चंस होते हैं जो बहुत ही टफ लेवल के, वो पीजी लेवल पे जाते हैं। तो हमारा यहाँ पे मेन मोटो है फ्रेंड्स कि हम एग्ज़ाम को क्वालिफाई करना है। हम एग्ज़ाम टॉप करने का मैं मोटो नहीं रखती हूँ, मुझे एक सीट चाहिए, मुझे एक ये एग्ज़ाम क्वालिफाई करना है। तो इस इसके लिए हमें कैसे पढ़ाई करनी है, ठीक है। तो मैंने जैसे आपको मैं फाइलम एनिमल किंगडम के बारे में मैं, मैंने बताया है, फाइलम प्रोटोजोआ के बारे में बताया है, फाइलम प्रोटोजोआ में और भी छोटे-छोटे वीडियोस आते रहेंगे। आज इसी क्रम में हम लोग डिस्कस करेंगे phylum porifera के बारे में। Guys porifera means pore bearing animals. वे सारे एनिमल्स हैं जिनके शरीर में छिद्र होते हैं, उनको कहते हैं पोर बियरिंग एनिमल्स। ये वो सारे एनिमल्स phylum porifera में आते हैं। इसमें जो स्टडी होती है phylum पोरीफेरन्स की स्टडी, इसको हम कहते हैं पैराजूलॉजी, ठीक है। इसमें एक टर्म और आता है प्रोटोजोलॉजी। तो जो प्रोटोजोअन्स होते हैं उनकी स्टडी कहलाती है प्रोटोजोलॉजी, ठीक है। लेकिन ये जो है porifera की स्टडी कहलाती है पैराजूलॉजी। गाइज, जब हम इस लेवल का पीजीटी लेवल का एग्जाम देते हैं तो हमारे लिए टर्म किसने दिया, साइंटिस्ट का नाम भी बहुत एग्जाम बहुत पूछा जाता है। इसीलिए अभी के लेवल पे आपको साइंटिस्ट का नाम भी जानना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि ये स-, ये किसने दिया, ये टर्म किसने दिया, ठीक है। तो porifera टर्म देने वाले साइंटिस्ट थे ग्रांट। ग्रांट, तो the term porifera was given by Grant. Now animal nature of sponges, ऐसे स्पॉन्जेस क्या होते हैं, वो प्लांट लाइक दिखते हैं, है ना, वो मरीन होते हैं, फ्रेश वाटर होते हैं, तो वो दिखते हैं प्लांट लाइक। तो एनिमल नेचर ऑफ स्पंजेस जो था वो उन, उसको बताने वाले कौन थे, जॉन एलिस। तो ग्रांट और जॉन एलिस का नाम हम लोग याद रखेंगे कि टर्म porifera किसने दिया था, ग्रांट ने दिया था, और एनिमल नेचर ऑफ स्पॉन्जेस किसने बताया था, वो जॉन एलिस ने बताया था। अब बात करते हैं बॉडी सिमेट्री की। तो स्पॉन्जेस की बॉडी जो होती है वो एसिमेट्रिकल होती है, बॉडी में कोई सिमेट्री नहीं पाई जाती है। स्पॉन्जेस के हैबिटेट के बारे में बात करेंगे तो स्पॉन्जेस मोस्टली मरीन होते हैं, कुछ स्पॉन्जेस जो होते हैं वो फ्रेश वाटर भी होते हैं। स्पॉन्जेस इनकी नेचर की बात करेंगे तो स्पॉन्जेस सॉलिटरी होते हैं, मतलब अकेले वो रहते हैं, और कुछ स्पॉन्जेस कॉलोनियल है, कॉलोनी बनाकर भी रहते हैं, वो स्पॉन्जेस आपका आएगा ल्यूकोसोलेनिया। ल्यूकोसोलेनिया बहुत ही इंपॉर्टेंट स्पंज है, अगर porifera में क्वेश्चंस आते हैं तो सबसे पहला क्वेश्चन इससे ही उठाया जाता है, ल्यूकोसोलेनिया से। ग्रेड ऑफ ऑर्गेनाइजेशन हम देखते हैं कि ग्रेड ऑफ ऑर्गेनाइजेशन इसमें cellular level of grade of organisation पाया जाता है। ये मल्टी सेल्यूलर होते हैं, टिश्यू का फॉर्मेशन अभी नहीं हुआ है। तो स्पंजेस में, पोरीफेरन्स में ग्रेड ऑफ ऑर्गेनाइजेशन क्या है, मल्टी सेलुलर है। बॉडी हैविंग टू वॉल्स, इसमें बॉडी में टू वॉल्स होते हैं, जिसमें जो आउटर वॉल होता है उसको हम कहते हैं पिनाकोडर्म, और जो अंदर वाला वॉल होता है उसको हम बोलते हैं क्वानोडर्म। ओके, और बीच में एक नॉन सेल्यूलर लेयर होता है उसको बोलते हैं मेसेनकाइम या फिर मेसोहायल लेयर। तो ये है आपका बॉडी में दो ही वॉल होते हैं। डिप्लोब्लास्टिक इसको हम नहीं कहते हैं क्योंकि एक्टोडर्म और एंडोडर्म का ओरिजिन अभी नहीं हुआ है, तो इसीलिए हम कहते हैं बॉडी में टू लेयर्स हैं, आउटर एक्टो, आउटर है जो वो है हमारा पिनाकोडर्म, इनर जो है वो है कोआनोडर्म।
बॉडी कैविटी जो है, बॉडी अभी तो हम लोग बिगिनिंग है, इसीलिए इंट्रोडक्शन है, इसीलिए अभी सिर्फ आउटलाइन आपको बता रही हूँ। अदरवाइज जब मैं और डिटेल में जाऊँगी तो इसका सारा आपको बताऊंगी कि ये बॉडी कैविटी किस तरह का है, सेल्स किस तरह से लाइन किए हुए हैं, वो सारी चीज़ें बताएंगे। तो बॉडी कैविटी जो अंदर में स्पंजेस की जो कैविटी प्रेजेंट होती है, इस तरह से बॉडी में जो कैविटी होती है, इसको हम कहते हैं स्पॉन्जोसील। ठीक है, स्पॉन्ज की कैविटी स्पॉन्जोसील, स्पॉन्ज की बॉडी कैविटी स्पॉन्जोसील। और अभी जैसे बात किया हमने कि स्पॉन्जेस में दो लेयर है बॉडी वॉल का, तो और बीच में मेसेनकाइम का लेयर है, तो ये दोनों का जो है बीच यहाँ जो कवरिंग है, जो अंदर में जो कैविटी है, उसको हम कहते हैं स्पॉन्जोसील। और इसका एक और नाम है paragastric cavity lined by choanocytes. अभी हम सारे सेल्स के बारे में पढ़ेंगे। ये फ्लैजिलेटेड सेल्स होते हैं कोआनोसाइट्स, इनके द्वारा ये जो है लाइनिंग किया हुआ होता है पैरागैस्ट्रिक कैविटी। तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसको आप याद रखेंगे। स्पॉन्ज की बॉडी कैविटी को क्या कहते हैं? पारागैस्ट्रिक कैविटी या फिर स्पॉन्जोसील। फ्रेंड्स, अपने अगले क्लासेस में हम बाकी और सारे जो इसके फीचर्स हैं उसके बारे में डिस्कस करेंगे। आज के लिए इतना ही। फ्रेंड्स, मेरे मेरे अगर वीडियोस आपको अच्छे लगते हैं, like, share and subscribe my channel. आप मोटिवेट करें, हम लोगों को वीडियो बनाने में बहुत ही मोटिवेशन मिलती है, हमें बहुत अप्रिशिएशन मिलता है। तो आप चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। आने वाले दिनों में और बहुत सारे वीडियोस आपको देखने के लिए मिलेंगे फ्रेंड्स। Okay, thank you.